Hello everyone, good evening, welcome to Utkarsh engineers classes. आप सब लोगों का UEC में अगेन वार्म welcome है बेटा। थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से क्लास लेट हो गया, अपने उतने ही कंटेंट को कवर करेंगे बेटा, उतना लेट तक क्लास को चलाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप सब लोगों ने इसका बेसब्री से वेट किया, बहुत बहुत धन्यवाद। और बात करूं बेटा मैं यहाँ पर, तो यहाँ अपने देख रहे हैं Estimation & Costing के राजस्थान स्टेट के जितने प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन अब तक हुए हैं उन सब के बारे में बात करें। और हर बार एस्टिमेट ने क्या किया बेटा, यहाँ पर टेन परसेंट वेटेज को यहाँ पर हमेशा ही कवर किया बेटा। कितना अराउंड अराउंड एग्जाम का टेन परसेंट पार्ट हमेशा ही कवर किया है। जो अस्सी क्वेश्चंस वाला पार्ट अपना जो होता है हितेंद्र मीणा, उसमें इन्होंने सात से आठ क्वेश्चंस हमेशा वेरी करवाए हैं और कई बार तो इससे भी ज्यादा क्वेश्चंस यहां पर अपने को देखने को मिले हैं। तो सेकंड यदि बात करें आज के अपने बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज का अपना पहला क्वेश्चन ध्यान से देखिए बेटा, आप लोगों की स्क्रीन पे बड़े ही आसान से क्वेश्चन आते हैं जो स्टेट के एग्जामिनेशन है एसएससी के जितने भी, उनमें बड़े ही आसान से क्वेश्चन देखने मिले हैं। Which of the following is most correct estimate, निम्न में से कौन सा एस्टिमेशन है जो मोस्ट करेक्ट एस्टिमेशन है, सबसे करेक्टेड एस्टिमेशन है जिसकी वैल्यू अपने को रिजल्ट एकदम करेक्ट मिलता है। प्लिंथ एरिया एस्टिमेट अपने जानते हैं बेटा, प्लिंथ एरिया एस्टिमेट है क्या बेटा? ये अपने आप में एक अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है। कैसा बेटा? ये अपने आप में एक अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है जो अपने को अप्रोक्सीमेट वैल्यू देता है, प्राइमरली वैल्यू देता है। क्यूब रेट एस्टिमेट ये भी कैसा है बेटा, अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट है। बिल्डिंग कॉस्ट इंडेक्स एस्टिमेट, ऐसा कोई एस्टिमेट होता नहीं है, लेकिन अपने चाहे तो लोकल लेवल पे ऐसा कुछ काम अपने कर सकते हैं। मोस्ट एक्यूरेट एस्टिमेट है बेटा वो अपना है डिटेल एस्टिमेट। ये मोस्ट एक्यूरेट होने के साथ साथ मोस्ट रिलायबल एस्टिमेट भी है। मोस्ट एक्यूरेट होने के साथ साथ कैसा है बेटा, मोस्ट रिलायबल एस्टिमेट भी है। मोस्ट एक्यूरेट होने के साथ साथ ये मोस्ट रिलायबल एस्टिमेट भी है। क्या आपने यहां पर पूरे चार्ट को एक बार डिस, डिस, डिस्कस कर ले? क्या आपने पूरे चार्ट को एक बार डिस्कस कर लें भी कौन सा अपना किस तरह रहने वाला है, क्या वैल्यूज किस तरह वेरी करने वाली है, इन सारी चीजों को एक बार अपने ढंग से एनालाइज कर लेते हैं ताकि अपने इसको अच्छे से जान पाएं। बात करूं बेटा मैं यहां पर, तो ये जो अपना एस्टिमेट होता है इसके जो टाइप है ये दो तरह के हैं। एस्टिमेट के जो टाइप है वो कितने तरह के हैं? दो तरह के। पहला अपना है अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट और दूसरा कौन सा है, डिटेल एस्टिमेट। फर्स्ट कौन सा है, अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। अप्रोक्सीमेट भी इसी का नाम है और इसी को अपने रफ कॉस्ट एस्टिमेट भी कहते हैं बेटा, अप्रोक्सीमेट या रफ कॉस्ट एस्टिमेट। और दूसरा कौन सा बेटा यहां पर, डिटेल एस्टिमेट। दूसरा कौन सा है बेटा यहां पर, डिटेल एस्टिमेट। डिटेल एस्टिमेट। और इसी बीच आदित्य यादव साहब कह रहे हैं सर वैकेंसी कब तक आएगी? बेटा वैकेंसी भी आ जाएगा, वो एग्जामिनेशन की डेट भी आ जाएगी। पॉइंट ये रहेगा कि आप उसके लिए कितने प्रिपेयर हो, समस्या यहां आने वाली है। पॉइंट ये अपने अप्रोक्सीमेट भी कहते हैं, रफ कॉस्ट भी कहते हैं, इसको प्राइमरली एस्टिमेट भी कहते हैं। ये एस्टिमेट जो होता है, ये जो एस्टिमेट होता है ये किस लिए प्रिपेयर किया जाता है बेटा? ये एस्टिमेट किया जाता है prepare for administrative sanction.
prepare for administrative sanction, prepare for administrative sanction. और ये प्रिपेयर किया जाता है बेटा, prepare after administrative sanction, prepare after administrative sanction. ये एडमिनिस्ट्रेटिव सैंक्शन होने के बाद प्रिपेयर किया जाता है गिटानी जी, और ये उसके लिए प्रिपेयर किया जाता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव सैंक्शन ले लिया जाए। इस एस्टिमेशन में क्या करते हैं बेटा, इस एस्टिमेशन में अपने ऐड करते हैं, added 3% to 5% for contingencies, और इसमें अपने ऐड करते हैं बेटा, और ऐड करते हैं added 2% for work charge. 2% किस लिए ऐड करते हैं, वर्क चार्ज के लिए, और 3 से 5% कॉन्टीजेनेसिस के लिए ऐड करते हैं। इसमें अपने बात, बात करें तो इसमें अपने जो ऐड करते हैं, added, added 2% for work charge and 3% for wastage. ये इसका सिनेरियो रहने वाला होता है बेटा। ये एस्टिमेशन अपना एक तरीके से रफ कॉस्ट एस्टिमेशन होता है। इसके यदि मैं टाइप के बात करूं तो अपने कई तरीके से इस एस्टिमेशन को अपने क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। इसमें सबसे पहला जो तरीका है डिफाइन करने का वो है बेटा कौन सा, plinth area estimate. Plinth area estimation जो बिल्डिंग के प्लिंथ एरिया के आधार पर प्रिपेयर किया जाता है बेटा। और उसके बाद ये जो स्मॉल रेजिडेंशियल बिल्डिंग है जी प्लस टू जिसको बोलते हो, उसके लिए मोस्ट सूटेबल है। स्मॉल स्ट्रक्चर छोटे एरिया के लिए क्या है बेटा, मोस्ट सूटेबल है। प्लिंथ एरिया एस्टिमेट के बाद दूसरा कौन सा है, क्यूबिकल कंटेंट एस्टिमेट। ये जो एस्टिमेट होता है बेटा, क्यूबिकल कंटेंट जो एस्टिमेट है, ये एस्टिमेट अपनी हाई राइज बिल्डिंग के लिए है। ये बिल्डिंग के वॉल्यूम के आधार पर डिफाइन किया जाता है। ये बिल्डिंग का जो प्लिंथ एरिया उसको हाइट से मल्टीप्लाई करके वॉल्यूम निकाल लेते हैं, पर मीटर क्यूब वॉल्यूम के लिए क्या कॉस्ट आनी उससे मल्टीप्लाई करके कंप्लीट एनालाइसिस को कर लेते हैं महेश मीणा। और उसके बाद ये जो एस्टिमेशन हाई राइज बिल्डिंग में मोस्ट सूटेबल रहता है, और जो स्लोप्ड एरिया है उसकी हाइट हाफ काउंट की जाती है। क्यूबिकल हाइट तो पूरी लेंगे, जो स्लोप प्रूफ वगैरह होती है उनकी आधी हाइट अपने यहां पर क्या लेते हैं, कैलकुलेशन में लेते हैं। तीसरा इसी में जो एस्टिमेशन है आगे बेटा वो है क्वांटिटी एस्टिमेट, जो आप कॉलेज में और पढ़ते आए थे। इसमें क्या करते हैं, फाउंडेशन और बिल्डिंग दोनों का अलग अलग एस्टिमेशन होता है, लेंथ ऑफ वॉल के अकॉर्डिंग होता है। किसके अकॉर्डिंग होता है बेटा, ये एस्टिमेशन लेंथ ऑफ वॉल के अकॉर्डिंग किया जाता है। पर मीटर लेंथ पे क्या कंस्ट्रक्शन आने वाला है, long wall, short wall method, centre line method, वो सारे इसी के ही है बेटा। अगला अपना कैसा आइटम रेट में एस्टिमेशन, Item rate estimation. Item rate estimation की यदि बात की जाए तो यहां पर अपने पर्टिकुलर एक एक यूनिट को अलग अलग एस्टिमेशन में काउंट करते हैं। क्वांटिटी सर आइटम रेट। अगला आता है बेटा बे एस्टिमेशन। बे का जो एस्टिमेशन है, बे एस्टिमेशन की बात करूं तो ये स्पान के आधार पर किया जाता है। जैसे रेलवे हो गए, ओवरब्रिज हो गए, एलिवेटेड रोड हो गई, उन सारी जो चीजें होती है उनमें पर स्पान की क्या कॉस्ट आ रही है उसके अकॉर्डिंग अपने इस एस्टिमेशन को क्या करते हैं, अलग अलग एस्टिमेशन करते हैं। नेक्स्ट यदि बात किया जाए डिटेल एस्टिमेट में, तो डिटेल एस्टिमेट में सबसे प्राइमरी एस्टिमेट बेटा होता है कौन सा, या रिवाइज एस्टिमेट। रिवाइज एस्टिमेट कुछ स्थितियां होती है उन्हीं में रिवाइज किया जाता है बेटा एस्टिमेट। एक तो पर्टिकुलर किसी मटेरियल की शॉर्टेज हो जाए ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन, उसका रेट बढ़ जाए, या कंस्ट्रक्शन करते समय डिजाइन में कोई चेंज कर दें, कंस्ट्रक्शन करते समय डिजाइन में क्या कर दें, कोई चेंज कर दें, या फिर अपना जो सैंक्शन है इससे और जो अपना डिटेल है इनसे 5 से 10%, एक से 5% दूसरे 10% से कॉस्ट क्या हो जाए, एक्सीड हो जाए, तो ऐसी स्थिति में अपने क्या कर देते हैं, यहां पर एस्टिमेशन को प्रिपेयर करते हैं। दूसरा आता है बेटा सप्लीमेंट्री एस्टिमेट। सप्लीमेंट्री एस्टिमेट की यदि बात करूं बेटा मैं, तो सप्लीमेंट्री जो एस्टिमेट है वो किस प्रकार से प्रिपेयर किया जाता है भी अपने कोई काम चल रहा है कंस्ट्रक्शन का, उसके साथ कोई एडिशनल काम और ऐड हो दिया फ्यूचर डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए, तो उस एडिशनल काम का एस्टिमेशन भी इसके साथ ही तैयार कर लेते हैं in the way of a supplementary estimate. तीसरा, यदि दोनों एक साथ करने पड़ जाएं तो भाई रिवाइज्ड एंड सप्लीमेंट्री एस्टिमेट। और चौथा आता है बेटा रिपेयर एस्टिमेट या annual repair estimate, annual repair estimate. Next जो होता है बेटा कौन सा था अपना एनुअल रिपेयर एस्टिमेट, जो वार्षिक अपना जो रिपेयरिंग का काम है वो इसमें सारा काउंट होने वाला है, एनुअल रिपेयर एस्टिमेट। तो ये अपने एस्टिमेट के दो विंग है, एक डिटेल की और एक अप्रोक्सीमेट की, और ये इसके क्या बेटा टाइप है। उसमें सबसे रिलायबल, सबसे जो डिटेल है वो सबसे मोस्ट एक्यूरेट एस्टिमेशन है। और इसी के साथ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The approximate cost of complete labour as a percentage of total cost of building. एक बिल्डिंग यदि बना रहे हो आप बेटा, तो उस बिल्डिंग की जो कॉस्ट आनी है उसमें दो तरह की कॉस्ट आनी है। एक आपकी कॉस्ट आनी है मटेरियल कॉस्ट, एक कौन सी आनी है बेटा मटेरियल कॉस्ट, और इसको आप आगे चल के एस्टिमेशन में प्राइम कॉस्ट से ही पढ़ते हो। हालांकि प्राइम कॉस्ट और मटेरियल कॉस्ट में थोड़ा सा डिफरेंस है। प्राइम कॉस्ट होता है उसके मार्केट का शॉप का क्या रेट है उसके आधार पर, शॉप में उसकी क्या वैल्यू है उसके आधार पर, शॉप पे जो रेट लिस्ट है उसके हिसाब से, और जो अपना यहां पर मटेरियल होता है उसमें ट्रांसपोर्ट भी साथ में क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है, लेकिन लगभग दोनों एक मान लिए जा सकते हैं। तो ये जो होता है बेटा, ये होता है 75% होता है। और दूसरा होता है बेटा मैन पावर कॉस्ट, मैन पावर या लेबर कॉस्ट, और ये होता है बेटा 25%। मैन पावर कॉस्ट कितना होता है बेटा, ये 25% होता है। मैन पावर कॉस्ट कितना होता है, 25% होता है। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट इसमें कॉस्ट को मटेरियल और मैन पावर दो हिस्सों में अपने क्या कर दिया बेटा, डिवाइड कर दिया। और टोटल कॉस्ट जो होती है वो आगे फिर दो हिस्सों में डिवाइड हो सकती है बेटा। जो अपनी टोटल कॉस्ट है उसका एक दूसरे तरीके से भी हिस्सा कर सकता हूं मैं। एक हो सकता है direct cost, direct cost, direct cost होती है बेटा 85 टू 90% डायरेक्ट कॉस्ट होती है। डायरेक्ट वो जो सीधे सीधे तौर पर अपने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करने से पहले ही काउंट में लेकर के चलते हैं। दूसरी होती है इनडायरेक्ट कॉस्ट। इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होगी बेटा, 10% टू 15%। तो यहां पर अपना राइट आंसर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 25%। 25% is the material cost, 25% is the material cost. Education video 15 million, नमस्कार जी, पहुंचिए मेट्रो पिलर नंबर 66 गुजर की थड़ी, मेट्रो पिलर नंबर 66 गुजर की थड़ी पहुंचिए बेटा, वहां मिलते हैं हम आप लोगों से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, question number 3, quantity of wood for shutter and door and window is calculated. Door, window और शटर का जो विंडो का जो पैनल होता है उसका जो शटर का जो कैलकुलेशन है बेटा, ये किसमें होता है, स्क्वायर मीटर में होता है बेटा। किसमें होता है बेटा, ये मीटर स्क्वायर में इसको क्या किया जाता है, मेजर किया जाता है। कुछ और यूनिट यहां पर जान लीजिए बेटा। अब मैं यहां पर कहना चाहूं कि सप्लाई ऑफ वुडन किसमें मेजर होगी, सप्लाई ऑफ वुडन, तो मैं जानता हूं supply of wooden metre cube में मेजर होने वाला आइटम है। सप्लाई ऑफ वुडन है मीटर क्यूब में मेजर होने वाला आइटम है। एजुकेशन वीडियो, नमस्कार बेटा, जल्दी से पहुंच जाइए मेट्रो पिलर नंबर 66 के सामने Utkarsh Engineers Classes की जो ऑफलाइन बिल्डिंग है उसके ऊपर, गुजर की थड़ी पे। हम्म, अगर मैं दूसरे नंबर पे देखूं सप्लाई ऑफ वुडन के अलावा sawing of wood, sawing of wood जो चिराई होती है बेटा लकड़ी की, सोविंग ऑफ वुडन या फिर कह दूं टिम्बर, ये किसमें होगी बेटा, मीटर स्क्वायर में होगी। अगर इस सोविंग में दो तरह की वुडन है बेटा, एक, एक अपने पास है सॉफ्ट वुड और एक अपने पास है हार्ड वुड। यूनिट दोनों की सेम रहने वाली है, बस टास्क वर्क जो है वो चेंज हो जाएगा। इसका टास्क वर्क रहेगा 6 मीटर स्क्वायर पर मेसन पर डे, और इसका जो टास्क वर्क रहने वाला है बेटा वो रहेगा 4 metre square per mason per day, 6 metre square per mason per day. और हार्डवुड का कितना रहेगा बेटा, 4 metre square per mason per day. आगे यदि मैं जानना चाहूं इन पॉइंटों को तो एक चीज और देखना चाह सकता हूं, जो फ्रेम है डोर एंड विंडो के, frame of door and window, ये मेजर होगा बेटा किसमें, मीटर क्यूब में। Frame of door and window किसमें मेजर होगा बेटा, मीटर क्यूब में मेजर होगा। Frame of door and window cubic metre में क्या होने वाला है, मेजर होने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट यदि जानना चाहें अपने frame of door and window के बाद, frame of door and window के बाद और भी बहुत सारे हैं। कटिंग ऑफ ट्री, ये भी इसी से रिलेटेड है बेटा, कटिंग ऑफ ए ट्री, ये किसमें मेजर होगा, नंबर्स में। अगर मैं जानना चाहूं cleaning of forest, cleaning of forest kilometre square में और हेक्टेयर में, इसमें बेटा किलोमीटर स्क्वायर और हेक्टेयर में क्या होगा, ये मेजर होगा। या तो किलोमीटर स्क्वायर में मेजर होगा या किसमें होगा बेटा, हेक्टेयर में मेजर होगा। एक अपना हो कि 20 centimetre heights plant removal with 20 centimetre height plant removal with cleaning of natural ground, तो वो बेटा जी मेजर होगा किसमें, स्क्वायर मीटर में। वो किसमें मेजर होगा बेटा अपने, स्क्वायर मीटर में। दूसरा एक चीज और होती है जिसको अपने कहते हैं नियरेस्ट वैल्यू, निकटतम मान, कितनी होती है बेटा। अगर वो सीधा ही कहे कि वुड मेजरमेंट आपको करना है, वुडन को आपको मापना है, उसका आपको मेजरमेंट करना है, तो उसकी जो नियरेस्ट वैल्यू होती है बेटा वो कितनी ली जाती है, 0.002 मीटर। अगर मैं कहूं बेटा किसमें, लेंथ मेजरमेंट ऑफ वुडन, तो वो भी कितनी होगी बेटा, 0.002 मीटर। अगर मैं ये कहना चाहूं यहां पर thickness and width measurement of wooden, तो उसके लिए नियरेस्ट लेंगे triple zero two metre. Clear? Steel का ये लो साहब, स्टील का भी ले लो zero point zero zero five metre, zero point zero zero five metre. Clear? आगे बात समझ में? तो ये सारे इससे रिलेटेड क्वेश्चन है बेटा, जिनको आपने जाना, समझा, पढ़ा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का नया क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है centre line method of estimation is used for. Centre line जो मेथड एस्टिमेशन का वो कहाँ यूज होता है बेटा? ऑक्टागोनल बिल्डिंग में हो जाएगा बेटा आराम से, हेक्सागोनल बिल्डिंग में हो जाएगा, सर्कुलर बिल्डिंग में, ऑल ऑफ अबव, वो सभी में ही काम आएगा बेटा। सेंटर लाइन मेथड सभी में ही काम आएगा। मेथड्स ऑफ बिल्डिंग एस्टिमेशन को दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है बेटा। मेथड्स ऑफ बिल्डिंग एस्टिमेशन को दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, दो मेथड्स हो सकते हैं। पहला हो सकता है long wall short wall method, L W S W method. इसमें कुछ पॉइंट्स पहले डिसाइड कर लेता हूं। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट तो जो आपकी लेंथ ऑफ लॉन्ग वॉल होनी है बेटा, वो हमेशा रहनी है आउटर टू आउटर डायमेंशन। समझ रहे हो ना इस बात को? कैसी रहेगी वो? आउटर टू आउटर डायमेंशन। इसके बाद length of short wall, long wall के बाद ये रहती है बेटा inner to inner dimension, inner to inner dimension. Long wall छोटे वाले को मान सकते हैं, शॉर्ट वॉल बड़े वाले को मान सकते हैं, inner to inner, outer to outer लेंगे बेटा। और ध्यान रखना, this is decided by centre line of wall because length of center line, length of center line no change foundation to superstructure या फिर by change width of wall. Wall की विड्थ चेंज होने से सेंटर लाइन में कोई चेंज नहीं आता बेटा। लॉन्ग वॉल शॉर्ट वॉल फिर भी अपने अंदर चेंज को रिप्रेजेंट करेंगे, पर सेंटर लाइन में कोई चेंज नहीं आएगा किसी भी तरीके का। चलो नेक्स्ट, एक बिल्डिंग की सेंटर लाइन बनाते हैं अपने। इस तरह का एक रूम है मान लीजिए, ये इसमें दो वॉल है, इस तरह का एक रूम है, इसमें दो वॉल है और इन दोनों वॉल के मध्य ये इसकी सेंटर लाइन है। एक को मैंने लॉन्ग वॉल माना है, एक को मैंने शॉर्ट वॉल माना है। ध्यानपूर्वक समझिए बेटा, बहुत ही काम की बात है ये। एक को मैंने लॉन्ग वॉल माना, एक को ये मान लीजिए मैंने यहां से यहां तक पैक कर दी, और ये जो वॉल है इसको मैंने कह दिया लॉन्ग वॉल, और ये जो वॉल है इसको मैंने कह दिया शॉर्ट वॉल। तो सबसे लंबी वाली लॉन्ग है इसको क्या बोल दिया मैंने, लॉन्ग वॉल, और छोटे वाली जो वॉल है उसको क्या बोल दिया मैंने, शॉर्ट वॉल बोल दिया। तो लॉन्ग वॉल और शॉर्ट वॉल कुछ इस प्रकार से डिफाइन हो गई। अब मैं यहां से जानना चाहूं कि लेंथ ऑफ लॉन्ग वॉल कितनी है, लेंथ ऑफ लॉन्ग वॉल कितनी है, तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस, और आप सब जानते हो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस कितनी होगी, इस पॉइंट से लेकर के और इस पॉइंट तक। एक्स्ट्रा कितनी बच गई, एक तो ये वाली डायमेंशन बच गई और एक ये वाली डायमेंशन बच गई इतनी। ये डायमेंशन है कितनी, plus width by two plus width by two, है कि नहीं है? डिटेल में बताया आदित्य यादव, डिटेल में समझेंगे भी। कोई वॉल है उसकी फाउंडेशन से सुपरस्ट्रक्चर सेंटर लाइन में कोई चेंज नहीं आता। कैसे नहीं आता, देखो ये मान लीजिए कोई आपकी वॉल है, इसी इस तरह आपकी एक वॉल है, इस वॉल के नीचे इसका क्या बना हुआ है, इस तरीके से फाउंडेशन बना हुआ है, इस तरीके से क्या बना हुआ है, फाउंडेशन बना हुआ है इसे। ये कोई वॉल है, आदित्य ध्यान से समझिए, ये कोई वॉल है, इसका इस तरीके से क्या बना हुआ है, फाउंडेशन बना हुआ है।
अब इस वॉल की सेंटर लाइन क्या होगी भी, इस वॉल की सेंटर लाइन क्या होगी? सेंटर लाइन तो ये रहने वाली है बेटा, यहां भी यही रहेगी, मध्य में चेक करोगे तब भी यही रहेगी, नीचे चेक करोगे तब भी यही रहेगी, बिल्कुल फाउंडेशन में जाके देखो तब भी यही रहेगी। सेंटर लाइन डिस्टेंस इस वॉल की चेंज नहीं होगी, चाहे वॉल की विड्थ कितनी ही चेंज हो जाए, इसलिए सेंटर लाइन को बेस मान के अपने सारा काम कर लेते हैं। क्लियर? अब दूसरा जानना चाहूं मैं लेंथ ऑफ शॉर्ट वॉल, तो शॉर्ट वॉल की लेंथ तो यही रहने वाली है, ये देखो अंदर से अंदर रहने वाली है, जबकि सेंटर लाइन बाहर से बाहर है। कितनी कम आएगी सेंटर लाइन से, इतनी वैल्यू कम आएगी, इधर भी इधर भी कितनी वैल्यू कम आएगी, इतनी वैल्यू कम आएगी। तो length of short wall, length of short wall ये भी कहां से काउंट होगी? Centre to centre distance minus width by two और माइनस विड्थ बाय टू। ये one by two, one by two को वन मत कर लेना, क्यों नहीं करना? क्योंकि इस मेथड्स में वॉल की विड्थ बिल्डिंग में अलग-अलग भी हो सकती है। क्लियर? नहीं अहमद से जो बेटा ये गलत बात है, इस बात को यहीं स्टॉप कर दो, ज्यादा बेटर रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अगला point, length of long wall increase by increase width of wall. फॉर्मूले से क्लियर है भी, सेंटर टू सेंटर फिक्स है, विड्थ बढ़ेगी तो ये भी बढ़ेगा, विड्थ बढ़ेगी तो क्या होगा, ये भी बढ़ेगा, क्योंकि दोनों चीजें क्या होती जा रही है, प्लस होती जा रही है। इसके विपरीत length of short wall decrease by increase width of wall, by increase width of wall. ये सिनेरियो अपने को देखने को मिलने वाला है। क्लियर है पॉइंट? ये एकदम क्लियर है, सारी चीजें समझ में तो आ रही है ना। यहां अपना पर्पस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं देखना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ उससे रिलेटेड इतने क्वेश्चंस पढ़ लेने हैं कि इस साल वाला भी अपने को इसी क्लास में से मिले question. Next point, most accurate method. उससे next point, suitable for all type of building, किसी भी टाइप की बिल्डिंग हो सबके लिए सूटेबल है। Applicable if Width of wall are different different, width of wall यदि डिफरेंट डिफरेंट है तब भी एप्लीकेबल होगा ये, तब भी उतना ही काम लिया जाएगा। एप्लीकेबल है width of wall is different different, width of wall is different है तब भी ये इतना ही काम में लिया जाएगा, तब भी इसमें कोई चेंज यहां पर देखने को अपने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट की ओर आते हैं बेटा। हम्म, लॉन्ग कैलकुलेटिव होगा बेटा, या not fit, not fit for किसके लिए? Circular building, semi circular building, hexagonal building, pentagonal building, octagonal building. इन इस तरह की जो बिल्डिंगें हैं जो डिफरेंट शेप की थोड़ी होती है, वहां ये थोड़ा सा कम एक्यूरेट है, लेस एक्यूरेट है, थोड़ी सी प्रॉब्लम वहां पर क्रिएट होने वाली है। क्योंकि किसको लॉन्ग वॉल वाने, किसको शॉर्ट वॉल वाने। राहुल बिल्कुल आपकी बात को स्वीकार किया जाएगा, अभी थोड़ा हिंदी में नोट करेंगे। तीसरा है, दूसरा जो तरीका है इसे मापने का वो है बेटा कौन सा? Centre line method. वैसे एस्टिमेट में हिंदी इंग्लिश से कोई फर्क नहीं पड़ता है बेटा। सेंटर लाइन मेथड, मध्य रेखा विधि, मध्य रेखा विधि, centre line method, centre line method. Centre line method का मतलब हो गया ये पहला तो जानू मैं क्विक प्रोसेस, ये अपने आप में बहुत ही फास्ट है बेटा। दूसरा ये लेस एक्यूरेट है compare to long wall short wall method. Long wall short wall method के कंपेरेटिवली ये क्या है बेटा, बहुत ही लेस एक्यूरेट है। Aditya Yadav sir, long wall and short wall में इनर टू आउटर जाने पर लेंथ चेंज होता है। सर वो कैसे होता है? वो इसलिए होता है कि फॉर्मूले में देखिए बेटा, जैसे आपकी वॉल की विड्थ चेंज होगी, जो ऐसे ही यहां पर आउटर से इनर डायमेंशन चेंज होगी। आपको यहां पर रटना नहीं है, जो आप रट्टा लगा रहे हो ना, पूरा स्टेटमेंट लिख दिया sir long wall and short wall में इनर टू आउटर जाने पर लेंथ चेंज होता है ना सर, वो कैसे होता है वो जानना चाहता हूं। तो बेटा मैं बताना चाहता हूं आप लोगों को कि वो किस लिए होता है, ये रटना नहीं है। आपको हमेशा ही उस लेंथ को जानने के लिए इन फॉर्मूलों की मदद लेनी है, न कि किसी रट्टे की मदद लेनी है। इनकी मदद लोगे तो लेंथ चेंज होने को रटने की जरूरत ही नहीं है। जैसे आप विड्थ को पुट करोगे वैसे ही नया रिजल्ट सामने आ जाएगा और चेंज हो जाएगा। वैसे ही नया रिजल्ट सामने आ जाएगा और जो चेंज होना है वो अपने आप ही चेंज हो जाएगा। दूसरा सेंटर लाइन की लेंथ, राहुल की बात मान लेते हैं भाई, सेंटर लाइन की लेंथ वॉल की विड्थ के चेंज होने से नहीं बदलती है, पूरी वॉल में एक समान चलती रहती है बेटा। तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, यह विधि तभी एप्लीकेबल है जब, तभी एप्लीकेबल है जब बिल्डिंग में सभी वॉल की लेंथ या सभी वॉल की विड्थ एक समान हो, सभी वॉल की विड्थ एक समान हो, जितनी भी वॉल है सबकी विड्थ एक समान हो, तब ये करेगा बेटा। कोई ना जिना बेटा, सबको हिंदी आती है, इंग्लिश भी आती है, एस्टिमेशन में कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से। दूसरा देखिए बेटा, वॉल के जंक्शन पे डिडक्शन क्या होगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यहां से आता है, deduction at junction of wall. और सबसे पहला जंक्शन होता है बेटा यहां पर एल जंक्शन। तीनों जंक्शन को ध्यान से सुन लीजिए बेटा। एल जंक्शन में ये मान लीजिए लॉन्ग वॉल है और इधर से आने वाली ये कैसी है बेटा, शॉर्ट वॉल है। एल जंक्शन है, ये है शॉर्ट वॉल और ये है लॉन्ग वॉल। लॉन्ग वॉल की विड्थ है बी वन और शॉर्ट वॉल की विड्थ कितनी है बी टू। सेंटर लाइन की लेंथ कितनी हो जाएगी इसमें बेटा, सेंटर लाइन यहां से यहां तक वेरी करेगी और यहां से यहां तक करेगी। अपने को जानना है टोटल लेंथ, क्या जानना है अपने को, टोटल लेंथ। प्राइमरी देखते हैं by long wall short wall method. Long wall short wall से होगी L one plus L two, जैसा कि आपने डिसाइड कर लिया। लॉन्ग वॉल की जो लेंथ है वो है एल वन और शॉर्ट वॉल की जो लेंथ है वो कितनी है एल टू। अब यही लेंथ जब मुझे किससे देखनी है बेटा, सेंटर लाइन मेथड से देखनी है। यही लेंथ मुझे किससे देखनी है बेटा, सेंटर लाइन मेथड से देखनी है।
सेंटर लाइन से देखूंगा तो सेंटर लाइन की लेंथ देखो बेटा, यहां पर इतनी कम है एल वन में, तो कितनी कम है बेटा, कितनी कम है, L one minus B two by two plus L two की लेंथ कितनी अधिक है, इतनी अधिक है, कितनी अधिक है, L two plus B two by two, और ये आपस में कैंसिल आउट हो गए। क्यों कैंसिल आउट हो गए? सेंटर लाइन तभी लगेगा जब बी वन बराबर क्या हो, बी टू। फाइनल रिजल्ट क्या मिला, L one plus L two. Long wall short wall accurate और सेंटर लाइन लेस एक्यूरेट है। जो डिफरेंस आएगा उसको कहेंगे डिडक्शन या कहेंगे correction. Correction as a deduction, deduction के रूप में होने वाला जो करेक्शन है बेटा वो यहां पर मिलेगा अपने को जीरो, नील बट्टा सन्नाटा। दूसरा जंक्शन आता है अपना टी जंक्शन। दूसरा जंक्शन कौन सा होता है बेटा, टी जंक्शन। टी जंक्शन में क्या देखने को मिलेगा, इस तरह का एक टी बनेगा, एक वॉल दूसरे वॉल से आकर के टी से क्या होगी, एड होगी। इसको मैंने शॉर्ट वॉल मान लिया, इसको मैंने क्या मान लिया बेटा, लॉन्ग वॉल मान लिया, और ये मान ली मैंने इसकी सेंटर लाइन मान ली। ये इसकी पूरे सिस्टम की क्या मान ली मैंने, सेंटर लाइन मान ली। ये माना मैंने लॉन्ग वॉल और लेंथ मान ली इसकी एल वन, और ये माना मैंने शॉर्ट वॉल और लेंथ मान ली कितनी, एल टू। यदि मैं इसको एल डब्ल्यू एस डब्ल्यू से लेंथ देख रहा हूं तो L one plus L two होगी। इसी को मैं सेंटर लाइन से देख रहा हूं तो भाई सेंटर लाइन की लेंथ देख रहा हूं तो क्या होगी, देखो एल वन में तो कोई चेंज आएगा नहीं, एल टू में कितना चेंज आएगा बेटा, L two plus L two में कितना चेंज आएगा, एल टू में इतना चेंज आएगा, इतनी वैल्यू एक्स्ट्रा मिलेगी। कितनी वैल्यू एक्स्ट्रा मिल रही है बेटा, ये कितना है बी वन, तो बी वन बाई टू, ये है बी टू। तो मुझे यहां पर देखने को मिल रहा है B one by two. Centre line लगाना है तो मैं जानता हूं बी वन बराबर बी टू होना चाहिए। क्या इस बात को ऐसे लिखा जा सकता है, L one plus L two plus half width of wall. Correction as a deduction, correction as a deduction in centre line. कितनी एक्स्ट्रा है सेंटर लाइन उतना डिडक्शन करना पड़ेगा। कितनी एक्स्ट्रा है Rahul Aditya Yadav, half width of wall extra है। कितनी एक्स्ट्रा है, half width of wall extra है, उतना उसमें से क्या करना पड़ेगा अपने को, डिडक्शन करना पड़ेगा एज ए करेक्शन। डिडक्शन करना होगा as a correction. Number third, Cross junction. Cross junction में क्या होगा, तीन दीवारें आपस में आकर के जुड़ेगी, एक ये हो गई, एक ये हो गई और तीसरी वॉल अपनी जो हो गई जो आर पार चलने वाली हो। इसकी लेंथ, इसको मान लिया मैंने L1 और इसकी विड्थ मान ली B2, इसे मान लिया L2 और विड्थ मान ली B2, इसे मान लिया L3 और विड्थ मान ली कितनी B3। अब लेंथ कितनी होगी बेटा, आर पार लेंथ हो जाएगी ये वाली, ये इतनी लेंथ हो जाएगी और ये इतनी लेंथ हो जाएगी। अब बनाते हैं इसकी सेंटर लाइन। सेंटर लाइन इसकी क्या होगी, ये और ये, इस तरह का कुछ सिनेरियो रहेगा। अब मैं बात करूंगा लॉन्ग वॉल शॉर्ट वॉल से। L1 plus L2 plus L3। जब देखा जाएगा इसको किससे, सेंटर लाइन से, तो L1 तो L1 ही है बेटा। जब बात L2 की आई तो ये जो B1 था इसका हाफ एक्स्ट्रा जुड़ गया, देखो यहां पर, तो L2 plus B1 by two. जब बात L3 की आई तो इधर से इतना एक्स्ट्रा ऐड हो गया, तो L3 plus B1 by two. अगर सेंटर लाइन लगाना है तो मैं जानता हूं B1 बराबर B2 बराबर B3 होना चाहिए, सभी की विड्थ क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। क्या मैं इसे ऐसे नोट कर सकता हूं क्या, L1 plus L2 plus L3 plus B1। क्या इसे ऐसे नोट किया जा सकता है, L1 plus L2 plus L3 plus full width of wall कह दूं इसको, फुल विड्थ ऑफ वॉल। अब इस सेंटर लाइन में करेक्शन कितना करना पड़ेगा बेटा, correction as a deduction, correction के रूप में डिडक्शन कितना करना होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कितना होगा, फुल विड्थ ऑफ वॉल। ये था अपना centre line methods and long wall short wall methods. पूछे जाने वाले सारे संभावित क्वेश्चंस यहां पर कवर हो गए। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The measurement of DPC, damp proof course का मेजरमेंट किसमें किया जाता है बेटा? तो सब लोग जानते हैं डीपीसी का मेजरमेंट स्क्वायर मीटर में किया जाता है। डीपीसी का मेजरमेंट किसमें किया जाता है बेटा? स्क्वायर मीटर में किया जाता है। होता क्या है डीपीसी भाई, डैम्प प्रूफ कोर्स? पहला बात तो ये जान लीजिए, damp proof course aids apply at plinth level. इसे प्लिंथ लेवल पर अप्लाई किया जाता है बेटा। इसे कहां अप्लाई किया जाता है? प्लिंथ लेवल। ये सारी प्रक्रिया शुरू होती है डैम्पनेस से। किससे शुरू होती है? डैम्पनेस से। डैम्पनेस होता है travelling of moisture throughout building member. Building member के माध्यम से मॉइस्चर का ट्रेवल करना ही क्या कहलाता है? बिल्डिंग मेंबर के माध्यम से, विक्रम सैनी गलत पढ़ रहे बेटा, डीपीसी स्क्वायर मीटर में मेजर होता है। बिल्डिंग मेंबर के माध्यम से मॉइस्चर का ट्रेवल करना ही क्या कहलाता है? डैम्पनेस कहलाता है। मॉइस्चर का ट्रेवल करना ही क्या कहलाता है बेटा? डैम्पनेस कहलाता है। तो यहां एक टर्म आता है डैम्प प्रूफ। डैम्प प्रूफिंग होता है प्रोसेस पूरा जिसमें होता क्या है, in which stop travelling of moisture. Dampness आएगा तो एक तो सीलन आने से जो शाइनिंग है वो लॉस हो जाएगा, व्हाइट पीचेज बन जाएंगे, स्ट्रक्चरल मेंबर और प्रोटेक्टिव मेंबर के बीच का बॉन्ड वीक हो जाएगा। बॉन्ड वीक होने से पपड़ी बन के गिरने का डर रहेगा, पेंट का, प्लास्टर का, वार्निश का, इन सब का। और उसके साथ साथ कोई इलेक्ट्रिक सॉकेट वगैरह आ रहा है तो उसमें शॉर्ट सर्किट होने के क्या रहेंगे, चांस रहेंगे। और जितने भी एल्कलीज है वो सारे एक्टिव हो जाएंगे, जिससे जितनी तरह का इन्फ्लुएंस आ सकता है बिल्डिंग में आ जाएगा। बिल्डिंग का एक तरीके से एक कैंसर की तरह होता है। इस डैम्प प्रूफिंग के जो मेथड होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? मेथड्स ऑफ डैम्प प्रूफिंग। सबसे पहला जो डैम्प प्रूफिंग का मेथड है बेटा, प्राइमरी जो डैम्प प्रूफिंग का मेथड है उसको अपने किस नाम से जानते हैं? By DPC course. जो वॉल फाउंडेशन से निकल के सुपर स्ट्रक्चर में आ रही है, जो वॉल फाउंडेशन से बाहर निकल रही है और कहां आ रही है, सुपर स्ट्रक्चर के अंदर आ रही है, उस वॉल के प्लिंथ लेवल पर एक ऐसा मटेरियल की लेयर लगा देना जो वाटर की इम्प्रीवियस हो। ये मोटार की भी लगाते हैं हाई क्वालिटी के, कंक्रीट की भी लगाते हैं, आरसीसी भी लगाते हैं, गुड बिल्डिंग स्टोन भी लगाते हैं, ज्यादा पैसे तो मेटल भी लगाते हैं, बिटुमिन सीट भी लगा देते हैं। मॉइस्चर की ट्रेवलिंग को रोकना अपना पर्पज है, कुछ नहीं है तो अपने अच्छा पॉलीथीन भी लगा देते हैं। ये कहलाता है डीपीसी। दूसरा होता है बेटा यहां पर सरफेस ट्रीटमेंट।
सरफेस ट्रीटमेंट क्या होता है? ये जो सरफेस ट्रीटमेंट का मतलब होता है सरफेस पर एक इम्प्रीवियस मटेरियल की लेयर लगा देना, एक कोटिंग लगा देना। सरफेस पर एक इम्प्रीवियस मटेरियल की लेयर लगा देना या एक कोटिंग लगा देना, ये क्या कहलाता है? सरफेस ट्रीटमेंट। तीसरे नंबर पे आता है इंटरनल ट्रीटमेंट। ये जो इंटरनल ट्रीटमेंट होता है बेटा जी, ये होता है जब कंक्रीट या मोटार बनाओ, जो कंक्रीट या मोटार बना रहे हो उसी समय बनाते समय ही उसके अंदर कोई केमिकल डाल देना जिससे उसका इंटरनल ट्रीटमेंट हो जाए। उसके अंदर कोई केमिकल डाल देना जिससे उसका क्या हो जाए, इंटरनल क्या हो जाए, ट्रीटमेंट हो जाए। तो ये इसका इंटरनल ट्रीटमेंट कहलाएगा। ये सारे सिनेरियो अपने यहां पर रहने वाले हैं। क्लियर? तो सी इसका क्या है बेटा, बिल्कुल राइट ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन जानिए, next question, following item measured in kilogram. इनमें से कौन सा आइटम है जिनका अपने वेट मेजर करेंगे एज ए किलोग्राम बेटा? रोलिंग शटर डोर, ये तो बेटा मीटर स्क्वायर में मेजर होने वाला आइटम है। MS grill provided roof over the courtyard, ये भी किसमें मेजर होगा बेटा? ये भी मीटर स्क्वायर में मेजर होने वाला आइटम है। एमएस रेनफोर्समेंट आरसीसी वर्क, ये बेटा अपने क्विंटल में मेजर होता है ज्यादातर। हम्म, और एक्सपेंडेड मेटल वायर नेटिंग, ये भी बेटा किसमें होता है? मीटर स्क्वायर में मेजर होता है। तो आप बताइए किलोग्राम में कौन सा मेजर हुआ? B is the right option. ये क्विंटल में हो सकता है बेटा, ऑब्वियस सी बात है। अगर मैं कहना चाहूं एक quintal is equal to hundred kilogram, और अगर कहीं लिखा है एक टन में मेजर हो रहा है तो थाउजेंड किलोग्राम। कोई जाल होगा तो वो तो मीटर स्क्वायर में मेजर होना ही होना है, किलोग्राम में मेजर थोड़ी होगा। एमएस ग्रिल, रूफ कवर, आंगन के ऊपर छत के ऊपर परवलित नरम इस्पात की जाली, तो ये भी मीटर स्क्वायर का ही मीटर है। तो बच गया कौन? आरसीसी वर्क में काम आने वाला जो इस्पात है वो क्विंटल, किलोग्राम, टन, इन सब में मेजर होता है बेटा। अगर ये तीनों ही आ जाए तो बेटा तो क्विंटल को प्रेफरेंस देंगे बेटा। ये क्या है? मोस्टली यूज्ड यूनिट है, यहां पर ज्यादातर जो यूनिट काम में ले रहे हैं वो यही है बेटा। मोस्टली यूज्ड जो यूनिट है वो अपनी यही रहने वाली है। अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, आज के नए क्वेश्चन की ओर। Due to change of prime level revise estimated prepare एक sanction cost is exceed to, sanction cost exceed हो जाए बेटा पांच परसेंट से, तब अपने क्या करते हैं इसके अंदर, तो अपने क्या करते हैं, रिवाइज एस्टिमेट बनाते हैं। देखना यह है कि रिवाइज एस्टिमेट की रिक्वायरमेंट कब कब होती है। पॉइंट यह है रिक्वायरमेंट ऑफ रिवाइज एस्टिमेट।
Requirement of revised estimate. Revise estimate की रिक्वायरमेंट कब कब होगी बेटा? पहला, material deviation in market. Market में जो मटेरियल का डेविएशन है, मटेरियल की कमी आ गई है तो पर्टिकुलर एक आइटम का रेट बहुत अधिक बढ़ जाएगा। ऐसी स्थिति में अपने क्या करते हैं, उसको कंपेयर करते हैं। दूसरा, change in original design, original design during construction, during construction for future development. Future development को ध्यान में रखते हुए ओरिजिनल डिजाइन में यदि चेंज करेंगे तो कॉस्ट का सिनेरियो पूरा चेंज हो जाएगा। आगे बात समझ में? सर ब्रिक बिल्डिंग क्या होता है बेटा? जिसमें load bearing structure brick wall से बना हो उसको ब्रिक बिल्डिंग कहते हैं। Sharma ji, load bearing structure जिसमें ब्रिक वॉल से बना हो उसको अपने कह सकते हैं। दूसरा अपने पास एक आता है बेटा कॉस्ट ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन, और एक होता है बेटा दो तरह की कॉस्ट। एक होता है सैंक्शन कॉस्ट, कितनी अपने सैंक्शंस कराई है, change of price level revise estimate prepare sanction cost estimate. अगर यहां से यहां आने में पांच परसेंट से ज्यादा का डिफरेंस आ जाए तो रिवाइज एस्टिमेट बनाएंगे बेटा। एक होता है cost during detail estimation, during detail estimate, इसमें यदि दस परसेंट का डिफरेंस आ जाए तब रिवाइज बनाते हैं बेटा। पांच और दस का सिनेरियो हमेशा याद रखना बेटा। कभी-कभी पेपर को कॉम्प्लिकेटेड बनाने के लिए एग्जामिनर, कभी-कभी पेपर को कॉम्प्लिकेटेड बनाने के लिए एग्जामिनर करता क्या है, यहां पर पेपर को कॉम्प्लिकेटेड बनाने के लिए एग्जामिनर करता क्या है, इस पांच और दस दोनों को ऑप्शन में दे देता है। खुद देखना है ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन जो कंपैरिजन है वो सैंक्शन से हो रहा है या डिटेल से हो रहा है। सैंक्शन, ये इसको अपने ओरिजिनल सैंक्शन भी कह देते हैं, इस वाले को ओरिजिनल या मनी सैंक्शन भी कह सकते हैं, और इसको अपने एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल भी कह सकते हैं बेटा। और आज के लिए इतना ही इन्फ है बेटा। टेक्निकल प्रॉब्लम से थोड़ी सी क्लास लेट स्टार्ट हुई थी, लेकिन अपने उतने ही जितने क्वेश्चन करने थे वो सारे कवर किए हैं। कल अपने फिर मिलेंगे सेम टाइम पर इन्हीं एस्टिमेशंस के रिमेनिंग क्वेश्चंस के साथ, पूरे डिटेल सॉल्यूशन के साथ शाम को 9 से 10 बजे। तब तक के लिए आप सब लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बने रहें Utkarsh Engineers Classes के साथ और पढ़ते रहें। Thank you.